Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। Three three portal twenty twenty four, big transformation, reunion and justice. प्रियो, एक नया Portal ओपन होने जा रहा है, थ्री थ्री Portal, और ये आपके लिए बहुत कुछ लेकर आया है। विशेषकर जब एक न्यू Portal ओपन होता है तो आप डिवाइन से अलाइन होते हैं, डिवाइन के ब्लेसिंग्स आपको मिलती है, आप अपनी विशेष मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो ये समय है मेडिटेशन का, प्रेयर का, ध्यान का, जब आप ईश्वर के निकट आकर अपने मन की बातों को, अपने निवेदन को उनके सामने रख सकते हैं और बहुत कुछ अपने लिए मैनिफेस्ट कर सकते हैं। यदि हम बात करें थ्री थ्री Portal के विषय में, तो ये Portal इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है? नंबर थ्री जो कि एक विशेष नंबर है जो ट्रिनिटी को दर्शाता है, यानी कि त्रिएक परमेश्वर धर्म के अनुसार, जिसे ब्रह्मा विष्णु महेश और पिता पुत्र पवित्र आत्मा भी कहते हैं, जो एक डिवाइन पावर का संकेत है। और जब नंबर थ्री डबल हो जाता है, यानी कि थ्री थ्री, तो इसका प्रभाव और भी ज़्यादा हो जाता है। विशेषकर नंबर थ्री जो कि ग्रह स्वामी हैं गुरु, और जो विजडम, नॉलेज, क्रिएशन, कम्युनिकेशन व अबंडेंस को दर्शाते हैं। तो इस प्रकार थ्री थ्री Portal, जिसमें नंबर थ्री का प्रभाव दो बार दिखाई देता है, नंबर थ्री जिसके गुरु स्वामी हैं और इनके प्रभाव के साथ three plus three equal to six शुक्र ग्रह का प्रभाव भी दिखाई देता है, जो आपकी लाइफ में लव, रोमांस, यूनियन और बैलेंस को दर्शाते हैं। तो यहाँ पर ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ फलकारक और मंगलमय होने वाला है। आपकी लाइफ में पहले से ज़्यादा प्रोग्रेस और अबंडेंस आएंगे। जॉब हो, सर्विस हो या बिजनेस, आप किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, आप इसमें प्रोग्रेस को ही देखेंगे। यदि आपके काम रुके हुए हैं तो वो बनेंगे, नए मार्ग खुलेंगे, नए अवसर आएंगे, नए ऐसे ऐसे मार्ग आपको दिखाई देंगे जहां पर आपको अबंडेंस मिलेंगे। थ्री थ्री Portal जो बिग ट्रांसफॉर्मेशन को लाया है, यानी कि एसेंशन का प्रोसेस भी आप अपने लाइफ में देख सकते हैं। जो लोग न्यू अवेकनिंग है वो एक नए डायमेंशन में पहुंचेंगे, नई नई जानकारी, नई नई बातों को जानेंगे। डिवाइन की ओर से बहुत से मैसेजेस मिलेंगे कि आप डिवाइन से कनेक्ट हो चुके हैं। उसके अलावा जो लोग बहुत समय से साधना कर रहे हैं वो इनलाइटन होंगे, डिवाइन से कनेक्ट होंगे, पूरी रीति से सोल मर्जिंग में आएंगे। जो लोग बहुत समय से अपने सोल पर्पस को ढूंढ रहे हैं, अपने उद्देश्य को पाना चाहते हैं, वो उसे मैनिफेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये समय विजडम, नॉलेज और अबंडेंस का है। ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि परिवर्तन, बदलाव। आप अपने जीवन में एक बड़े बदलाव को देखने वाले हैं और ये बदलाव बहुत ही सकारात्मक होने वाला है, क्योंकि यदि आप बहुत समय से कार्मिक्स अकाउंट में चल रहे थे तो कार्मिक्स अकाउंट क्लियर होंगे और कुछ ऐसे नए मित्र आपको मिलेंगे, सोलमेट मिलेंगे जो आपको हेल्प कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। आप जिनके साथ पहले कनेक्शन में थे, हो सकता है उनके साथ आपकी वाइब्रेशन न जमे, क्योंकि आपका डायमेंशन चेंज हो रहा है, आप हायर डायमेंशन में जा रहे हैं, तो आपको जो मित्र मिलेंगे वो भी आपकी ही वाइब्रेशन के होंगे। तो इस प्रकार आपको कुछ ऐसे मित्र मिल सकते हैं जिनके साथ आपकी बहुत अच्छी निभे। तो इस प्रकार ये समय आपके रिलेशनशिप के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि रीयूनियन का समय है। आपके इनर यूनियन के द्वारा ही आप बाहरी तौर पर फिजिकल प्लेन में रीयूनियन को पाएंगे। इनर डीएम डीएफ बैलेंसिंग होगी, डिवाइन से सोल मर्जिंग होगी। बहुत से लोग डिवाइन में मर्ज होंगे, उनकी बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक उन्नति होगी। इस प्रकार से वो अपने थ्री डी के लाइफ में भी प्रोग्रेस को पाएंगे। ये Portal रीयूनियन को भी लाया है। बहुत से लोगों के हारमोनियस यूनियन होंगे और कुछ लोगों को परमानेंटली रीयूनियन भी मिलेंगे।
आप जानते हैं कि डिवाइन आपको आपके ट्विन के साथ यूनियन में लाते हैं, लेकिन वो आपके काम को देखकर आपको रिजल्ट देते हैं। तो जिन्होंने भी खुद पर काम किया है वो अपने जीवन में बहुत बड़े मिरेकल को देखने वाले हैं। विशेषकर जो रीयूनियन है वो सबसे पहले तो आपके भीतर होगा, इनर यूनियन। जब आपकी शिव शक्ति मर्ज होगी तो आपके अंदर एक क्रिएशन होगा, आप सृजन करेंगे, नए-नए अनुसंधान करेंगे, नए-नए कार्य करेंगे। बहुत से लोग क्रिएटिव हो जाएंगे, अपने कार्य क्षेत्र में और ज़्यादा कार्य करेंगे। इसके द्वारा आपकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी और इसी के द्वारा आप अपने सोल पर्पस तक पहुंचेंगे। इनर यूनियन ही थ्री डी प्लेन पर आपके पर्सन से आपका रियूनियन करवाता है। जब आप अपने उद्देश्य से जुड़ते हैं, अपने कार्य क्षेत्र में कार्य करते हैं, तो उस वक्त आपके पार्टनर से थ्री डी में भी आपके रियूनियन का योग बनता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये वर्ष 2024 जिसका टोटल होता है 8, और ये नंबर इन्फिनिटी को दर्शाता है, इनर शिव शक्ति रियूनियन को दर्शाता है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर से आपके रियूनियन का भी योग है। बहुत से लोगों को उनके ट्विन के साथ हारमोनियस यूनियन भी मिलेंगे। ये Portal जस्टिस को भी लेकर आया है, यानी कि न्याय। ये वर्ष शनि का वर्ष है जो कर्म फल दाता है। हर एक मनुष्य को उसके कर्म के आधार पर ही फल मिलेगा। जिन्होंने भलाई के काम किए हैं, निस्वार्थ भाव से काम किए हैं, उन्हें शुभ फल ही मिलेगा। लेकिन जो लोग बुराई में निहित हैं, निरंतर गलत कर्म कर रहे हैं, उनको उसका फल मिलेगा। तो इस प्रकार जो न्याय है वो इंस्टेंट हो रहा है। जैसे जैसे आप बीज बो रहे हैं वैसे वैसे आपको फसल मिल रही है। तो यहाँ पर जो लोग बहुत समय से न्याय की बाट जो रहे हैं, जिनके जीवन में बहुत से ऐसे अन्याय हुए, जिनके साथ विश्वासघात हुआ, जिनको धोखे मिले, जिनकी संपत्ति किसी और के द्वारा ले ली गई, बहुत प्रकार से ऐसी प्रताड़नाएं जो उन्होंने झेली है, अनादर, तिरस्कार, ऐसे प्रकार की कई भावनाओं का जो उन्होंने सामना किया है, यहाँ पर उनका न्याय होगा। जितना दुख उन्होंने सहा है, जितनी तकलीफों का उन्होंने सामना किया है, जितने आंसू उन्होंने बहाए हैं, अब उस सब का न्याय होगा। आपको जस्टिस मिलेगा। जिस समय की आप बाट जो रहे हैं वो समय आ चुका है, क्योंकि जो कुछ आपने सहा है उसके बदले में डिवाइन आपको दुगुना प्रतिफल देंगे। जितना अनादर, तिरस्कार आपने सहा है उसके बदले में आपको दुगना नाम, पद, प्रतिष्ठा, आदर, सम्मान मिलेगा। धन के संबंध में यदि आपने फाइनेंशियल क्राइसिस को सहे हैं तो आपको मनी अबंडेंस मिलेंगे। रिलेशनशिप में यदि आपने विश्वासघात को देखा है तो आपके नए रिलेशनशिप बनेंगे और ऐसे लोग आपके जीवन में आएंगे जो आपको हमेशा सपोर्ट करेंगे। तो इस प्रकार ये समय है बिग ट्रांसफॉर्मेशन, रियूनियन और जस्टिस का। आपके जीवन में बड़े-बड़े चमत्कार होंगे, अद्भुत और अलौकिक परिवर्तन दिखाई देंगे। इसीलिए पूरे दिन पॉजिटिविटी में रहिए, सकारात्मक भाव में रहिए, निगेटिविटी से बचिए, क्योंकि कल का पूरा दिन प्रभावी रहने वाला है। डिवाइन से कनेक्ट होइए, डिवाइन से अलाइन होइए और अपनी प्रार्थना में, अपने ध्यान मेडिटेशन में अपनी विशेष मैनिफेस्ट कीजिए। मैं अपनी सोल फैमिली के लिए एक छोटी सी प्रेयर करना चाहती हूँ, तो विश्वास से आइए, क्लेम कीजिए और डिवाइन का धन्यवाद कीजिए। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद महान सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, अद्भुत परमेश्वर, आदि और अनंत सृष्टिकर्ता, हम आपकी प्रिय संतान हैं और आपने हमें यह अधिकार दिया है, इसलिए हम आपका धन्यवाद करते हैं आपके प्रेम के लिए, आपकी दया, आपकी करुणा और आपके अनुग्रह के लिए। आप अपना आशीर्वाद हम पर बनाए रखें। मैं प्रार्थना करती हूँ अपनी सोल फैमिली के लिए कि उन्हें बड़ी आशीष दीजिए, उनके जीवन में सुख, शांति, आनंद, धन, समृद्धि का समावेश हो। हर प्रकार के दुख, परेशानी, विपत्ति, संकट से इनको बचा कर रखना, इनके पूरे परिवार को संभालना, उन्हें प्रोटेक्ट करना। हम एंजलों का पहरा लगाते हैं इनके परिवार के आसपास और इनके जीवन में हर प्रकार से दिव्य शक्तियां इन्हें प्रोटेक्ट करे और नकारात्मक शक्तियों से इनको बचा कर रखे। हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, जो लोग बीमार हैं, अस्वस्थ हैं, वो स्वस्थ हो जाएं। जो लोग दुखी हैं, तकलीफ में हैं, जिनके साथ अन्याय हुआ है, वो लोग दुख से बाहर आए, उनके आंसू पोछे जाए, वो एक नए समय को देखे, उनके जीवन में एक नया अध्याय शामिल हो जो रोशनी का हो, क्योंकि इनके जीवन में जो भी अंधियारा था वो अब दूर हो रहा है और एक नई किरण, एक प्रकाश की किरण, एक ज्योति इनके जीवन में प्रवेश कर रही है जो उनके जीवन को और भी ज्यादा प्रकाशवान कर रही है। जो लोग बहुत समय से अपने उद्देश्य को ढूंढ रहे हैं, अपने सोल पर्पस से जुड़ना चाहते हैं, उनके जीवन में नई उपलब्धियां शामिल हो, वो और भी ज़्यादा क्रिएटिविटी में आए, सोल पर्पस में आए और अपने कार्य क्षेत्र में आकर कार्य करे। उन्हें आशीर्वाद दे ताकि आने वाले समय में वो आपको सर्व करे, ह्यूमैनिटी को सर्व करे। हे पिता परमेश्वर, जो लोग बहुत समय से बंधन में हैं उनके बंधन तोड़े जाए। जिन्होंने अन्याय को सहा है, अनादर और तिरस्कार को सहा है, जिन्होंने अपने जीवन में जिस क्षेत्र में जो जो खोया है वो वो उन्हें वापस मिले दुगुने परिमाण में। हम विश्वास करते हैं कि आप न्याय करने वाले परमेश्वर हैं और अब इनके साथ न्याय ही होगा। जो कुछ इन्होंने खोया है उसके बदले में इन्हें दुगुना मिलेगा। सुख, शांति, आदर और समृद्धि का भाव। हम विश्वास करते हैं जिनके साथी बिछड़ गए या उन्हें छोड़कर चले गए, अब वो उनके साथ पुनर्मिलन करे। हे ईश्वर, इनका रीयूनियन होने पाए, ये अपने साथी से मेल करे आपकी कृपा से, और इनके संबंध और भी अधिक मधुर और सुंदर होने पाए। आपका आशीर्वाद उन पर बना रहे। इस प्रकार हम अपनी पूरी सोल फैमिली के लिए प्रार्थना करते हैं कि वो आने वाले समय में बड़े से बड़े चमत्कार को देखे, उसे प्राप्त करे और उनके जीवन में नए अवसर आए, बहुतायत की आशीषें उनके जीवन में आए। हम विश्वास करते हैं कि वो चमत्कार उनके जीवन में होने शुरू हो गए हैं, आशीषें उनके जीवन में आ रही हैं, उनके सारे दुख दूर हो गए हैं और खुशी और आनंद उनके जीवन में दस्तक दे रही है। हम धन्यवाद करते हैं कि आपने उनके जीवन को बहुत ही ज़्यादा सुंदर बना दिया है, बहुत ही ज़्यादा कल्याणकारी बना दिया है। हम धन्यवाद करते हैं हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, और इन बातों के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
इसी प्रकार आप अपनी कृपा इन पर हमेशा बनाए रखना, ताकि ये अपने इस आध्यात्मिक यात्रा को पूरी कर सके। हम धन्यवाद करते हैं। इस छोटी सी विनती को सुन और ग्रहण कर। धन्यवाद इसे पूरा करने के लिए, और इनके जीवन में जो अद्भुत चमत्कार हो रहे हैं उसके लिए भी हम धन्यवाद करते हैं। Thank you divine, thank you God, thank you universe, thank you angels.